Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. I am JP Malik before you. Today very important chapter कि किस उम्र में, किस उम्र में वसीयत बनाई जाए, करे, कि कैसे इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं कवर करूंगा इन टेन पॉइंट्स के आधार पर। देखिए, व्यक्ति सोचता है कि मेरे को विल करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि मैं हेल्थ मेरी ठीक है, बीपी मेरा कंट्रोल में है, कोलेस्ट्रॉल ठीक है, सब कुछ सही है, तो मैं करेंगे। तो वो टालता रहता, टालता रहता है वो, या कभी कभी सोचते हैं रिटायरमेंट के बाद विल बना देंगे, क्या है। और कई बार वो रिटायरमेंट के बाद भी सोचते हैं कि बिल्कुल ओके हैं, कोई ज़रूरत नहीं है, विल देखी जाएगी, तो वो टालता रहता है। क्योंकि इन इंडिया में जो है ना, अवेयरनेस की कमी है कि विल कितनी इम्पोर्टेंट है, विल बहुत ज़रूरी है। और देखिए, कोर्ट में जो झंझट है, 75% जो केसेज हैं, केसेज ये रिलेटेड टू प्रॉपर्टीज हैं, प्रॉपर्टीज ज़मीन जायदाद के झगड़े 75% हैं। जिस दिन ये अगर ये लोगों में जागरूकता आ जाए तो ये झगड़े ना हो, तो बाकी रिमेनिंग 25% जो केसेज हैं वो तो रिमेनिंग हैं, जिसमें सभी केसेज आ गए। तो क्योंकि लोगों में इंडिया में अवेयरनेस की कमी है और वो सोचते हैं कि विल का क्या करेंगे, बाद में देखेंगे। और देखिए, आजकल कुछ कह नहीं सकते, और ख़ासकर इंडिया जहाँ पर डेढ़ सौ करोड़ की पॉपुलेशन है, डेली ये हर घंटे कितने एक्सीडेंट होते हैं, खुदा न खास्ता अनफॉर्चुनेटली कुछ हैपनिंग हो जाए तो आपका प्लान धरा का धरा रह जाता है। इसलिए विल किस उम्र में बनाई जाए, देखिए इसकी कोई भी व्यक्ति जो बालिग है, 18 साल से ऊपर है, वो विल बना सकता है। लेकिन क्योंकि ज़रूरी नहीं कि उसके पास कोई एसेट्स है, संपत्ति है अभी, तो जब वो कमाने शुरू करता है, जब उसकी 30, 35, 40 साल के पास कुछ संपत्ति आ जाती हैं तो एक विल बना सकते हैं, क्या दिक्कत है। और फिर ऐसा तो है नहीं कि वो लास्ट विल होती है, उसकी रिवाइज विल बन जाती है। तो ये अवेयरनेस की एक कमी है। तो और कुछ लोग कहते हैं हमें विल की क्या ज़रूरत है, नॉमिनेशन करा रखा है। देखिए, नॉमिनेशन और विल में रात दिन का फर्क है। नॉमिनेशन क्या है? नॉमिनेशन एक ट्रस्ट, ट्रस्टी है। नॉमिनेशन कभी भी मालिक नहीं बनता, नॉमिनी कभी मालिक नहीं बन सकता, वो जो संपत्ति का ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, विल से संपत्ति का ट्रांसफ़र हो जाता है आफ्टर डेथ ऑफ ए टेस्टेटर। तो नॉमिनेशन क्या है? देखिए, नॉमिनेशन कुछ एक केसेस को छोड़कर, जैसे एक्सेप्ट, एक्सेप्ट पीपीएफ और एलआईसी पॉलिसी पॉलिसी इनको छोड़कर बाकी सब जगह जो है वो ओनर नहीं है। वो क्या है, उसको रिसीविंग करने का राइट है, वो रिसीव करेगा, नॉमिनी जो है रिसीव तो करेगा, संपत्ति को रिसीव कर सकता है, क्योंकि वो एक ट्रस्टी है तो वो उसका राइट बनता है कि वो जो उसने रिसीव किया है उसको सभी जो भी रिलेटेड पार्टी हैं परिवार में उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है। वो मालिक नहीं है, लेकिन इन दो को छोड़कर। लेकिन लोग सोचते हैं हमने नॉमिनेशन किया, वहाँ कोई ज़रूरत नहीं है विल की। विल की बहुत ज़रूरत है, विल करानी चाहिए। तो ये मैं बताऊंगा कि विल कैसे कैसे किस किस तरह की जाती है। तो मेन नॉमिनेशन, जैसे नॉमिनेशन है, जैसे मान लिया म्यूचुअल फंड ले लो, म्यूचुअल फंड, इसमें नॉमिनेशन है ए के फेवर में, तो ए इसका मालिक नहीं है, not owner, not owner, owner नहीं है, ये ट्रस्टी है, ट्रस्टी। इसका काम है कि जो भी सपोज मनी मनी है उसको डिस्ट्रीब्यूट, मनी है तो उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, या वो कोर्ट के थ्रू अपना पैसा ले सकते हैं दूसरी पार्टी है। तो अगर विल नहीं है तो क्या होता है, सक्सेशन, सक्सेशन के आधार पर प्रॉपर्टी का डिवीजन होता है। और सक्सेशन में क्या होता है, पहले first class, first class legal heir, फिर सेकंड, फिर एग्नेट कोग्नेट, ये तो इसमें जैसे है, फिर सक्सेशन के आधार पर वो प्रॉपर्टी जाती है, first class, second class, agnate, cognate. तो इसीलिए फिर व्यक्ति अपने हिसाब से प्रॉपर्टी का डिवीजन नहीं कर पाता। तो अच्छा क्या है कि प्रॉपर्टी का विल बना दिया जाए या कोई और तरीका है, अपने जिंदा जी डिवीजन तो लोग नहीं करना चाहते, लेकिन विल बनाई जा सकती है। तो विल में देखिए, अगर विल बन गई तो अपनी इच्छा अनुसार उस प्रॉपर्टी का डिवीजन हो जाता है। सपोज ए और एक बी है, ए एक लड़का है, ये सन है और ये डॉटर है। डॉटर जो है, ये डॉटर इस ये सपोज दिव्यांग है, हैंडीकैप्ड है, तो फादर चाहता है कि इनको थर्टी परसेंट शेयर दिया जाए और इनको सेवेंटी, तो अपनी इच्छा अनुसार वो कर सकता है। लेकिन बाद में सक्सेशन में क्या होगा, इसको भी फिफ्टी परसेंट और इसको भी फिफ्टी परसेंट होगा। ये कोई गलत नहीं है, क्योंकि ये जीवन भर पैसा कमाने में असमर्थ है और यहाँ पर इसको थर्टी परसेंट देने से भी काम चलेगा। तो मेन क्या है, विल एक ऐसी चीज़ है अपनी इच्छा अनुसार वो संपत्ति के बारे में उसका फ्यूचर में वो संपत्ति किसको कितनी परसेंटेज जाए उस हिसाब से डिवीज़न करने का एक लीगल डॉक्यूमेंट है। तो ये मैंने बताया। अब एक एक पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो दूसरा है ये क्या विल, विल जो है टाइप्ड और हैंड रिटन कौन सी होनी चाहिए, दोनों मान्य है कानून के हिसाब से। हैंड रिटन विल में क्या होता है कि हैंड रिटन विल भी मान्य है और उसमें जो हैंड रिटन को जो डिटेक्टर होते हैं वेरीफाइंग ऑफ सिग्नेचर और राइटिंग जो पहचानते हैं, पिछले दस्तावेज से वो पहचान सकते हैं। टेस्टेटर ने अगर रिटर्न की है तो उसकी भी काफ़ी वैल्यू है और टाइप की भी है। तो ये था टेस्टेटर्स सिग्नेचर। मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है कि टेस्टेटर के जो सिग्नेचर हैं वो विटनेसेस के सामने हो और जिस टाइम विटनेस वो विल लिखी जाए उस टाइम वो in the presence of witnesses के प्रेजेंस में हो, क्योंकि कल को प्रूव करना पड़ेगा तो टेस्टेटर के सिग्नेचर विटनेस ही, ही कर पाएंगे, उनकी बड़ी वैल्यू है क्योंकि इजी टू प्रूव हो जाएगा प्रूव करना। टू विटनेसेस ये इंपॉर्टेंट है और ये भी अटेस्टेड होने चाहिए और कॉम्पिटेंट होने चाहिए। कॉम्पिटेंट का मीन्स है कि ये साउंड माइंड और 18 इयर्स एंड अबव विटनेसेस होने चाहिए। और, और विटनेसेस में देखिए एक जो बेनिफिशरी होता है, एक होता है टेस्टेटर, एक होता है बेनिफिशरी। तो टेस्टेटर या बेनिफिशरी दोनों में कोई भी विटनेस नहीं कर सकता, थर्ड पर्सन को किया जाता है। एग्जीक्यूटर कर सकता है लेकिन third party, preferably third party होनी चाहिए। विल रजिस्ट्रेशन, ये जो है विल का जो रजिस्ट्रेशन है not mandatory, not mandatory, mandatory नहीं है पर एडवाइजेबल है, क्योंकि रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन अगर विल का कराया मुश्किल से पाँच सौ रुपये में इसका रजिस्ट्रेशन हो जाए, स्टैम्प ड्यूटी तो देनी नहीं पड़ती है, खाली रजिस्ट्रेशन चार्जेस होते हैं। तो वो करा के इससे क्या होगा, इससे easy to prove, easy to prove in the court, court में प्रूव करना बहुत इजी हो जाएगा, क्योंकि ये मान के चलिए कि कोई भी विल है वो विल चैलेंज होगी, अज्यूम, अज्यूम करके चलिए, चाहे ना हो लेकिन अज्यूम करके चलना होगा। तो रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी नहीं है, कराना नहीं है, पर एडवाइजेबल है, कराना चाहिए, क्योंकि इसको प्रूव करना आसान हो जाएगा, क्योंकि सब रजिस्ट्रार ऑफिस में वो उसकी एक कॉपी उस स्कैन होके उसमें कंप्यूटर में आ जाती है, दूसरी उसको ओरिजिनल उस टेस्टेटर को दी जाती है, तो एक प्रूफ बन जाता है। रिक्वायरमेंट ऑफ स्टैम्प पेपर, देखिए स्टैम्प पेपर की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, नो स्टैम्प ड्यूटी, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन स्टैम्प ड्यूटी की तो रिक्वायरमेंट नहीं है। स्टैम्प पेपर अगर आप परचेज करके उस पर टाइप कराते हैं तो एडवाइजेबल है, क्योंकि वो भी एक रिकॉर्ड बन जाता है। हायरिंग ऑफ प्रोफेशनल पीपल, देखिए कुछ ये भी रिक्वायरमेंट नहीं है, पर एक अच्छा ड्राफ्ट करने के लिए लोग एडवोकेट लॉयर को हायर करते हैं ताकि उसमें कोई कमी ना रहे, तो वो कुछ चार्जेस लेते हैं। रिवीजन ऑफ विल, देखिए आपको नो लिमिट, इसमें रिवीजन ऑफ विल में कोई लिमिट नहीं है, नो लिमिट, कितने भी टाइम आप विल बना सकते हैं। तो ये नहीं है कि एक विल बन गई तो फाइनल है, तो कितनी बार बनाओ, तो एक विल जल्दी से बनानी चाहिए कि आदमी सोचता है किस उम्र में बनाए, तो अगर वो 35-40 साल की एज है तो उसमें एक विल बना सकते हैं। उसके पास अगर कुछ भी संपत्ति उसने इकट्ठी की है तो विल बनाई जाए। फोटोग्राफिंग और मेकिंग ए रील, आजकल क्या है, डिजिटलाइजेशन का युग है, तो आप ये तो और भी प्रूव करना आसान है कि आपने फोटोग्राफी की या किसी फोटोग्राफर को at the time of making a will आपने बुला लिया या कोई रील बना ली, तो ये बड़ी काम आती है। आजकल ये कहीं ये पॉइंट आपको कहीं मिलेगा नहीं, लेकिन ये एक बहुत इम्पोर्टेंट है और इससे आपको प्रूव करने में आसानी रहेगी। फिर है detail of all movable और इमूवेबल प्रॉपर्टी। जब वो आप बनाते हैं विल, विल में क्या होता है, सबसे पहले टेस्टेटर जो विल बनाएगा, विल करता जो है वो अपना नेम एड्रेस देगा, फिर किसको जो बेनिफिशरी है वो है, फिर संपत्ति, फिर वो उसमें नीचे लिखेगा कि जो भी विल मैंने बनाई है ये होश हवास में अपनी इच्छा से विदाउट एनी अनड्यू इन्फ्लुएंस से बनाई है, तो ये ये ही विल हो जाती है, उसका कोई सेट परफॉर्मा नहीं है। तो ये विल कंप्लीट है, कौन किसको विल किसके फेवर में क्या संपत्ति है और साउंड माइंड है, विदाउट एनी मिसरिप्रेजेंटेशन या किसी भी फ्रॉड से नहीं बनाई गई है, तो ये विल में होना चाहिए। वैसे तो ज़्यादातर जो विल बनती हैं वो बनती हैं कि मेरी सभी मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी मैं इसको, लेकिन प्रेफरेबली ये है कि लिस्ट बनाई जाए कौन कौन सी प्रॉपर्टी। तो दोस्तों ये था कि किस उम्र में उम्र देखिए, कई बार आदमी सोचता साठ साल रिटायरमेंट के बाद बनाऊंगा, सत्तर के बाद वो रह जाती है। तो इसलिए एक विल फटाफट बनाइए और अपने परिवार में अगर आप हमेशा के लिए आपके जाने के बाद भी आप चाहते हैं शांति रहे तो विल बहुत इम्पोर्टेंट है। तो अंत में मैं ये कहूँगा कि आप विल ज़रूर बनाइए और इस जो वीडियो को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि और कमेंट्स करिए ताकि हर व्यक्ति तक ये जानकारी पहुंचे। अगर आपने ये टेन पॉइंट्स फॉलो कर लिए तो विल चैलेंज भी हो जाएगी, तो आप सेफ हैं। Have a nice day, thank you.